करारी हार के बाद राजस्थान कॉंग्रेस में जगडा शुरू हो गया है एक तरफ अशोग गहलोथ है वो पीछे हटने के लिए तयार नहीं है वो ये कह रहे हैं कि लोग सुभा में 25 के 25 सीटे लाने के लिए वो तयारी कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ सचन पाइलट है जो ये कह रहे हैं कि जब जब युवाओं को मौका मिला है तो उन्होंने अपने आपको साबित करके दिखाया है इसका मतलब ये है कि भले ही अशोग कहलो सचन पाइलट के लिए स्पेस छोड़ने को तयार ना हो लेकिन सचन पाइलट ने भी ना अपनी उमीदे और ना अपनी कोशिशे छोड़ी है जरा सुनिए एक एक बार दोनों लेताओं को लोगसबाद चुणाव के लिए हमने भी कहा है अवान किया सबको अभी से अब लग जाओ लोगसबाद चुनाव की त्यारी के लिए जो नवीदेशी थे हैं उन्हें लिखवेश के लिए कि हम सब की जूटी बनती है कि लोगसबाद चुनाव क्या परफॉम करें और किस प लिए उनको शुदा दिया है इस बात में कोई दोर आये नहीं कि 25 के 25 सीटे जीतने के लिए अभी से रणनीती तयार होगी तब लोगसबाद चुनाव में सीटों में परिवर्तित होगी लेकिन साथी साथ यह कह देना सचिन पाइलट का कि युवाओं को मौका मिलना ही चाह को तो मौका मिलना ही चाहिए युवाद देश का भविश्या है लेकिन इसमें इन बात का कनेक्शन आपस में जोड़ना इसका कोई आपस में कोई संबंद नहीं है हमारे दोनों नेताओं के संबंद बहुत अच्छे है यह आपने अभी राज़तान चुनाव में भी देख कि नहीं बात में बताओं कि युवाओ को मुका भाजबवेवी बिलना चाहिए मैंडम अभी जो है अभी देख लिजी ने जो है जो चेह रहे उतारे उनके खिलाफ कितने जो है कितनी आवाज़े उड़ी ते बघारत हुई उसके खिलाफ और खुद भोदी जी जो है सारे कि आप राजनाट जी को देख लिए आप किसी बादरा सिंधिया जी को देख लिए आप किसी भी युवा नेता को या नेता को यह देख लिए भाष्पा में तो नेता की इगिंती नहीं है कि आपके बात रितुजी ठीक भी मांदू कि बाकियों को मौका नहीं दे रहें लेकिन जनता तो उन्हें पूरा मौका दे रही है ना तीन राज्य जिता के दे दिये रेकिन राकेश जी आरोप आपने फुन दिये रफाकशी क्या आपकी पाची में हैं इस वर्तमान जिसको आप अंदेखा करने का प्रयास कर रहे हैं जिसको आप देखना नहीं चाहरे हैं सचिन पाइलेट को इस तरह से सटों पर ने घूमना पड़ा होता है सचिन पाइलेट को जो सटों पर जाना पड़ा वो केवल अंदेखी करन जाना पड़ा है आप मुझे एक बात समझाइए एक बात समझाइए आप आप कहरें युवा की परिभास क्या है यह रहेंगे रहूल गांधी को युवा मानना बंद करिया अब राहूल गांधी एक बुजूर्गियत के तरफ बढ़ चुके उनकी सोच बुजूर्गियत के हैं उनके सोच में नवाचार नहीं है और इसलिए आज कोग्रेस की रसा है राहूल गांधी चाहिए जो भी हो लेकिन परदान मंत्री जी से तो भी भी 45 साल छोटे ही है यहां पर बार्टी की जीत और हार पर हो रही है एक पार्टी जीत गई पर पर एक रहूल गांधी के चहरे पर चूनाव लड रही ठीवाटि के चिहरे पर चुनाब लड रही है इन्हें आयना दिखाने की कोशिश करना वो तो कहरें भई हम जीत गए हैं देखें मैं आपको बार बार ये बात कह रहे हूं कि जनता का जो मेंडेक जो आया है उसका हम बहुत सम्मान करते हैं लेकिन आप भूलिये मत ये बात कि हमें 40% जनता ने हमें वोट करा है और उस जनता का उस जनादेश का हम सम्मान करते हैं हम हारे नहीं है मैडम हम जीते हैं हम लोगों का दिल जीते हैं लेकिन इस जीत के साथ 2024 की सीटे आप कैसे जीतेंगे अगर सचिन पालेट और अशोग गहलोत के बीच में सामन्चस से नहीं बैठा तो राजिस्थान के 25 सीटे कैसे जीतेंगे यह अगर मीडिया बार बार यह बोलेगा एक ठूट को दस बार दोराने से वो सच नहीं हो जाता है इस परकार के कोई स्थिती राजिस्थान में है नहीं और हां सचिन पालेट जी को उनका अधिकार उनका हक मिलना चाहिए वो समय आने पर मिलेगा और राहूल गांडी जी ने उन्हें पूरा सम्मान दिया है राहूल गांडी जी नहीं नहीं यह देने का काम तो कॉंग्रेस का है ना पहले उनको सम्मान देजी अडवानी जी को तो कहां पेकर रखा है पता ही नहीं है क्या की रोड़िलार मीना होंगे क्या अरजुन्रा मेघ्वाल होंगे कौन होगा चेहरा कौन होगा यह तो पार्टी नेत्रत्व परामर्ज करने के बाद नहीं को पता हुए है जहां सरकार रिपीट हुई है सरकार रिपीट तब होगी जब परफॉर्मेंस करेगी जनता से किये वादे पूरे करेगी अगर आप जनता को किवल लॉलीपॉप डाला रिपीट है राजस्तान की यह खबर है अभी सरकार बनी नहीं है लेकिन गोलिया पहले ही चलनी शुरू हो गई है राजस्तान से आ रहे है इस वक्ति बड़ी खबर आपको बता दे लॉइन ओर्डर एक बहुत बड़ा मुद्द रहा है राजस्तान में इन चुनावों में लेकिन अभी से वहां पर कानून विवस्ता बिगरने की खबर है जैपूर में राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग गोगा मेडी की गोली मार कर हत्या कर दी गई है इस वक्ति बड़ी खबर आपको बता दी सु राश्फिय करणी सेना से जुड़े हुए थे उन्होंने करणी सेना संगचन में विवात के बाद राश्फिय राजपूत करणी सेना नाम से अलग संगचन बना लिया था अब आप देखिए उनकी हत्या कर दी कई है राजस्तान में लॉयन और्डर का विशे एक ग्रेकंसर इस चुनाव में खास तोर पर बीजेपी की ओर से बार बार ये मुद्दा उठाया गया अब इस तरीके की खबर सामने आना लारेंस विश्णोई गैंग पर इसका आरोप लग रहा है सीसी टीबी फुटिज के आधार पर बदमाशू के तलाश में इस वक्त पुलिस लगी हुई है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सुखदेव सिंग गोगा मेडी की हत्या हो गई है ये बहुत ही चिंता जनक खबर है राकेशी इस तोर पर ये चिंता जनक भी है आक्रोस उत्पन करने वाली भी है और जनता में इस बात का आक्रोस था इसलिए परिवर्तन हुआ है मैं पूरी विश्वास के साथ कह रहा हूँ भरतियंता पार्टी की सरकार का सपत लेते ही ऐसे जो अपराधी है इनको चिंहित करके ये पाताल में हो या आसमान में कहीं चुपे उनको खीच करके निकाल कर जेल के सीक्चों में डालने का काम करेंगे और ला एंड ओर्डर पर जैसा मॉडल हमने उत्तर प्रदेश में करके दिखाया है उसी मॉडल को हम राजस्थान में भी लागू करके दिखाएंगे लागू करके दिखाएंगे किसी प्रकार के अपराधियों को कोई स्वरण अब नहीं मिलने वाली यह अपराधियों को समझ जाना होगा कि सत्ता का परिवर्तम में हो चुका है बीजेपी सांसाद गजेंद्र सिंग शेखावत का इस पर एक एक सपोस्ट भी आया है उन्होंने कहा है कि कानी सेना की अध्यक्ष के हत्या पार गजेंद्र सिंग शेखावत का यह ट्वीट है जिसमें वो यह कह रहे हैं कि मैं इस मडल से इस तब दू ले तो जी जब वो सब्सक्राइब है कि अभी तो रुजान आने शुरू हो गए है अभी देखें लॉए नौडर की सिटी क्या होगी और बड़ा चाहां दिया राके जीने कि हम यह करेंगे वो करेंगे कितना किया पहले बाई यह तो बताईए वह बनी पुरास तक जल रहा है कल की रिपोर्ट करेंगे बाईके पूरा पोस्त में पड़के बतादू आगर्जी इंद्र सिंग्जिखावत के इंद्र सरकार में मंत्री हैं वो यह कह रहे हैं श्री राजपूद कर्णी सिना के राश्री अध्यक्ष सुगदेव सिंग्यों मेरी की हत्या के स्वमाचार से मैं इस Сब्तब् कि अपील उन्होंने की है आपको बता दें उन्होंने ये भी कहा कि भाजपास सरकार के शपत लेते ही राज्य को अपराद मुक्त करना हमारी अग्रणी प्रात्मिक्ताओं में से एक है ये प्रात्मिक्ता तो किसी भी सरकार की होनी चाहिए राकेशी चाहे वो बीजेपी की हो और अपनेफ़ करने से पाइक उदारन दे रहा हूं कि कैसे कितने माफिया है एक एक माफिया को चुन-चुन करके आज उसका हिसाब करने का काम किया है आज उत्तर प्रदेश कैसे कानुए उत्तर प्रदेश वाला काम राकेशी राजस्थान में तो तब होगा ना जब आपकी सरकार शपत लेगी शपत कब होगी बहुत जल्दी सपत होगी अब चुनाव हुआ है परिणाम आया है विधायक दल की बैठक होगी उसकी प्रक्रिया कि कि लोग ये नारे लगाते 스काव और उसके बाद करहिया लाल का जाकर के सर सब्रेसर्श को प्राहिए आप यह सब्सक्राय करेंगे हम फम्हीं सिस्वक्त दाषिब बन्लेंगी